नमस्कार मित्रों स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में मित्रों ये आईशर इंजन है जो की गन्ना पेलने वाले यानि गुरू बनाने वाले कोलू पर लगा हुआ है आप देख रहे हैं इसकी हालत क्या है क्योंकि ये घड़ बढ़ कर चल रहा है और सपैद धुआ दे रहा है वाइट स्मोक कर रहा है और घड़ बढ़ कर चल रहा है ये देखी सकते हैं आप तो अब हम इसकी समस्या के बारे में आपको जानकारी देने जा रहे हैं ये देख ल आपके लिए बना रहे हैं बने रहेगा वीडियो पर वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले तो हम इसका डिलिवरी वाल खोलेंगे हमने तेल को नीचे उतार लिया ह है अगर उपर तेल को रखेंगे बंद करने की टोटी नहीं है तो यह डिलिवरी वाल जब हम खोलेंगे तो यह हमारा निकल जाएगा खराब होगा तेल इसलिए हमने नीचे कर दिया है अब हम यह प्रेसर पाइप खोल कर इसका पंप का एडॉप्टर खोलेंगे एडॉप् हम इसको पेचकस के माध्यम से डिलिवरी वाल को निकालेंगे क्योंकि अधिकांस इसी के वज़े से यह दिक्कत आ जाती है वज़े तो और भी कुछ है लेकिन इस इंजन में यही वज़े पाई गई है इसकी वज़े से काफी सारे चीज़े हम खोल बैठते हैं तो इस जान हम एक प्लास की मदद से इसको निकालेंगे यह देख लीज़ेगा यह निकल गया है और अब हम यह देखिए जो निकाला है डिलिवरी वाल यह वैसे तो नया ही था लेकिन इसकी यहां से यह सीट टेरी होने के कारण यह लिकेज कर रहा था जो कि हम अभी दूसरे डिलिवर वाल लिया है जो कि औरिजिनल है यह 558 नंबर का डिलिवरी वाल इसमें लगता है आईशर में भी और क्रिलोस करके जितने भी इंजन होते हैं पंपिंग सेट उने भी यही नंबर लगता है यह वासर लगा देंगे यह प्लास्टिक की वासर होती है यह भी अच्छी क्वाल हो जाते हैं इंजन स्टार्ट नहीं होता तो इसका अवश्य ध्यान रखें यह इस प्रिंग अवश्य लगाएं इस तरह से ओल्डर को अच्छी तरह से टाइट करें अगर हम तोड़ा सा इसको लूज रखेंगे तो यहां पर प्रेसर लीक होने की संभाव न रहेगी जो हम हमारा फुल प्रेसर है वो नहीं हो पाएगा पंप के द्वारा अब हम टंकी को ऊपर टांगेंगे ताकि हमें इंजन चालू करना है टंकी को हमने यहां पर टांग दिया है और यह नली वगरा अटटीज वैसे ही जैसे थी अब हम एक वार हवा निकाल लेंगे इसकी एक वा के बाद ही दुआरा कोलें तब ही हवा निकालें अब हमने इसकी हवा देकिए उस प्रकार हवा निकल रही है अब हम इसको कर देंगे पूरा तेल आ चुका है एड़ोप्टर को अच्छी तरह कर देंगे अब हम इसको चेक करेंगे इस डिलीरिवाल को क्या ये भी काम कर पाएगा या नहीं कर पाएगा क्योंकि ये डिलीरिवाल मेरे पास रखा हुआ था ये रखे रहने से भी खराब हो जाते हैं नहीं भी तो ये देख लिजएगा ये वर्क नहीं कर रहा है ये इसकी भी सीट खराब हो चुकी है क्योंकि इसका पहचान ये होती है यहां जो तेल है इसको साफ कर लीजएगा एक बार और फिर छोड़ दीजिए अगर तेल सतह है अपने आप ही तेल यहां को आने लगता है तो समझे लेजएगा कि डिलिवरी वाल खराब है ये इसकी पहचान मुख्य पहचान है ध्यान रखें वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा और शेयर भी करें ये देख लिजेगा एक वार हमने साफ किया है फिर से तेल धीरे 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 आना शुरू हो गया है ये देख लिजेगा तेल की मातरा एड़ोप्टर में बढ़ गई ये देख लिजेगा ये बढ़ चुका है तो ये परफेक्ट काम नहीं करेगा ये वैसी ही हालत है पहले वाले से भी और ज्यादा खराब है ये तो अब हम इसको निकाल कर एक डिलीवरी वाल और हमारे पास है उसको लगाएंगे इसको निकाल देते हैं इस तरह से इसको निकालेंगे क्योंकि इसका वासर फ़स चुका है काफी ज्यादा फस गया है तो हमने इसको निकाल लिया है और ये निकालते समें बासर खराब भी हो गया है अब ये एक डिलीवरिवाल दूसरा लिया है हमने इसमें हम बासर दूसरे लगाएंगे जो इसमें पहले ही लगी हुई थी वही वासर हम इसमें लगा देंगे ये देख लिजेगा ये डिलीवरी वाल हमने साफ करके और ये हमने डिलीवरी वाल एक नया डिलीवरी वाल वासर लगाया है अब एडॉक्टर को अच्छी तरह से कज़ देंगे हमने एडुक्टर को अच्छी तरह से कस दिया है अब एक बार फिर से हम कौल कर हवा निकाल देंगे तेल यहां पर आने देंगे यहां पर पूरी तरह से तेल आ चुका है यह देख लीजेगा हमने इसको टाइट भी अच्छी तरह से कर दिया है अब एक बार हम घुमा रहे हैं इसको तो ये तेल यहां पर आ चुका है और हम इसको एक बार फिर हमने साफ कर दिया है ये देख लिजेगा हमने इसको पूरी तरह से इसका तेल सुखा दिया है अब ये बिलकुल भी लिक नहीं कर रहा है देख लिजेगा आप बिलकुल भी ये तेल लिकेज नहीं कर रहा है अब हम शियोर हो गए हैं बिलकुल कि अब ये पूरी तरह से अच्छा वर्क करेगा प्रेशर पाइप को टाइट कर गया हमने इंजन को स्टार्ट कर दिया है ये देख लिजेगा पहली बार में ही ये इंजन स्टार्ट हो गया है और मोजल भी पहले के मुकाबले अच्छा वर्क करने लगी है अब आप देख सकते हैं साइलेंसर के तरफ देखें आप किसी प कट बढ़ रहा था आप आवाज भी सुन सकते हैं और धुआ भी नहीं है तरफ देख लिजेगा ये साइलेंसर आपके सामने है और स्पीड भी रेगुलर है स्पीड में भी कोई फरक नहीं है नमस्काल में तो ये वीडियो यहीं तक आप